हेलो फ्रेंड्स, welcome आपके अपने यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, rabbit farming में आपका फिर से welcome है। तो फ्रेंड्स, बहुत से लोगों का क्वेश्चन ये रहा है या फिर बहुत से लोग ऐसे सोच के ही नहीं कर पाते rabbit farming कि इसकी कितनी लागत आती है, कितना खर्चा आएगा और इतना खर्चा मैं मेंटेन कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम यही बताएंगे कि एक rabbit farming स्टार्ट करने के लिए आपको कम से कम कितनी लागत आती है, कितने रुपए खर्च होता है, कितने रुपए का investment करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, मेरा मानना है कि आपके पास में अगर थोड़ी सी जगह है, चाहे से दस बाई दस की भी जगह है, एक रूम, छोटा सा रूम होता है, कमरा होता है, उतनी भी जगह है तो फ्रेंड्स, और खिलाने के लिए आप अगर किसान लोग हैं कोई, या फिर खिलाने के लिए चारे की, आपको पता है किचन वेस्टेज होता है, उससे भी आप दस रेबिट और जैसे रोटी और जैसे थोड़ा बहुत हरा चारा, बस यही चाहिए होता। उसके अलावा फ्रेंड्स और क्या चाहिए होता। मैं तो मानता हूँ कि फ्रेंड्स rabbit farming अगर स्टार्ट करे तो आपको जीरो लागत आएगी। जीरो लागत कैसे? एक रुपये का भी investment नहीं करना है। फ्रेंड्स, आप कॉलोनी सिस्टम में दस रेबिट डाल दो और उन्हें ही अच्छे से मेंटेन करो, वहीं ब्रीडिंग बॉक्स रख दो या ब्रीडिंग बॉक्स नहीं भी रखो तो भी सूखी घास डाल दो, वो जैसे ही ब्रीडिंग करेगी, बच्चे देगी, तो वो अपने हिसाब से नेस्टिंग करके कोने में वहीं रूम के अंदर बच्चे दे देगी। और अगर फर्श नहीं है, रूम में मिट्टी है, तो फ्रेंड्स सुरंग बना के भी रेबिट रह जाएंगे अंदर मिट्टी में। और वो फ्रेंड्स आपको रेबिट मिलेंगे कहाँ से? तो रेबिट का जो खर्चा बता रहा हूँ वो जीरो खर्चा ऐसे है। रेबिट आप मेरे से दस रेबिट फ्री में दूंगा मैं आपको, लेकिन कंडीशन ये है, शर्त ये है कि वो रेबिट से आ, बच्चे जो भी होंगे, कल को आप ब्रीडिंग करवाओगे, उनसे बच्चे तैयार करोगे, वो बच्चे मुझे ही सेल करने होंगे। आप मुझे ही सेल करोगे, ऐसा भी नहीं है कि मैं आपसे कि बहुत ही कम कीमत में रेबिट के बच्चे या रेबिट खरीदूंगा। एक अच्छी रेट में आपसे, मेरे से अच्छी रेट कोई नहीं दे पाएगा फ्रेंड्स, मेरे से अच्छी रेट कोई नहीं दे पाएगा। एक अच्छी रेट में फ्रेंड्स मैं ख़रीदने को तैयार हूँ। उनसे जो दस रेबिट मैंने आपको फ्री में दूंगा, मेरे से अडल्ट रेबिट लेके जाओ और उनसे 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 ही आप मेरे यूट्यूब पे वीडियो देख के और एक अच्छी नॉलेज से एक बार फार्मिंग स्टार्ट करो। खर्चा मैंने बता दिया, अब खर्चा कहाँ है आप खुद सोचो फ्रेंड्स। आपको खिलाने का और रखने की अगर आपके पास में जो भी जुगाड़ है, उसके अलावा फ्रेंड्स आपके पास में खर्चा क्या है। फ्रेंड्स, अगर आप केज सिस्टम में करो तो थोड़ी सा जाली का खर्चा है, पिंजरे का खर्चा आएगा, लेकिन फ्रेंड्स मैं तो बता रहा हूँ मेरे तरीके से स्टार्ट करो, जो मैं बता रहा हूँ उसमें आपको जीरो लागत आने वाली है। बस ये है कि आपको रेबिट मेरे से लेके जाना है। मेरी लोकेशन है जयपुर, राजस्थान का रहने वाला हूँ। आप फ्रेंड्स दस रेबिट मेरे से लेके जाएँ और आप आके मेरे से फेस टू फेस मिलके पूरी नॉलेज के साथ में वो रेबिट लेके जाएँ और आप रेबिट डालें और उनसे तैयार करें, और जैसे ही आपके पास में बच्चे तैयार हो आप मुझे कॉल करें, व्हाट्सएप मैसेज करें, वीडियो बना के सेंड करें रेबिट का, और मैं आपसे ख़रीदूँगा फ्रेंड्स। और या आप मेरे फार्म पे आके मेरी लोकेशन पे आके मुझे सेल करके चले जाएं।
तो फ्रेंड्स आपको जीरो लागत आएगी फ्रेंड्स मेरे हिसाब से करोगे तो। और आप एक साथ सौ रेबिट डालूँ तो फ्रेंड्स उसकी लागत आएगी आएगी। लेकिन आप फ्रेंड्स इतना सब कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। बहुत से बेरोज़गार लोग या बहुत से किसान लोग ऐसे हैं जो फ्रेंड्स एक बार नए नए कि मैं कम रेबिट से स्टार्ट करता हूँ। फ्रेंड्स बहुत ही कम रेबिट से आप चालू करो ना फार्म, आप दस रेबिट से भी बहुत ही अच्छा फार्म स्टार्ट कर सकते हो। दस रेबिट रख के एक छोटी सी जगह में खिलाने पिलाने का जो आपके पास में चारा है वो आपके पास किसान भाई लोगों के पास में अवेलेबल रहता है और दस रेबिट के लिए कोई बड़ी बात नहीं है फ्रेंड्स। और मैं बता रहा हूँ दस रेबिट आपको कहाँ से मिलेंगे फ्रेंड्स। लोग हज़ार हज़ार दो दो हज़ार रुपये भी एक रेबिट के ले लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको फ्री में रेबिट दे रहा हूँ, मैं आपसे एक रुपया भी नहीं लूँगा। बस मेरी कंडीशन ये है कि उनसे आप तैयार बच्चे मुझे ही सेल करोगे फ्रेंड्स। तो ये बात है। तो फ्रेंड्स आप rabbit farming से जुड़े रहें और मेरे से जुड़े रहें फ्रेंड्स। अब मैं डेली आपको एक दो एक दो वीडियो इसी तरीके के मिलते रहेंगे। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन हो, कोई भी आपको आ, कुछ भी जानकारी लेनी हो तो फ्रेंड्स मुझे कमेंट करें, उसी टॉपिक पे मैं दूसरे ही दिन आपको वीडियो बना के अवेलेबल करवा दूंगा। तो फ्रेंड्स आप rabbit farming स्टार्ट करें, बैठे बैठे रहने से कुछ नहीं होगा फ्रेंड्स। किसान भाई लोगों के लिए तो ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही सुनहरा मौका है फ्रेंड्स। आप बिल्कुल भी ऐसे मान लो एक बार स्टार्ट कर दिए तो फ्रेंड्स आप दस रेबिट करोगे, जैसे ही आप एक दो महीने बाद में, मैं बता रहा हूँ, आप सौ रेबिट लाके बहुत ही अच्छे रुपए कमाने की खुद के खुद ही सोच लोगे फ्रेंड्स। तो ये बात है कि आप बेरोज़गार बैठे हो, अगर कुछ भी कमाई का जरिया नहीं है, खेती में पानी भी कम है, तो फ्रेंड्स आप rabbit farming कर सकते हो। दस रेबिट मैं आपको दे रहा हूँ, उनसे ही आप हर महीने रेबिट आपको पता है कि बच्चे देने के काबिल होता है। लेकिन फ्रेंड्स आप पचास दिन में एक बार बच्चे लेना ठीक रहता है मादा khargosh के लिए। तो फ्रेंड्स मेरे कॉन्टैक्ट नंबर है nine seven eight two five six three eight double six. Friends मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है home solve problem three M, H O M E S O L V E लिखते ही मेरा नाम आ जाएगा, home solve problem three M. उस चैनल पे मेरे डिटेल में सारे रेबिट को कैसे पालते हैं, कैसे दूध पिलाते हैं, सारे वीडियो अवेलेबल हो जाएंगे। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।